Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. आज हम बात करने वाले हैं टेक्नोलॉजी के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, ये जो सदी चल रही है ये टेक्नोलॉजी की सदी है। इसमें हम कोई भी काम करते हैं वो किसी न किसी माध्यम से टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ ही रहता है। और हमारे जीवन में टेक्नोलॉजी जहाँ पर एक वरदान बनकर आई है, वहीं पर ये हमें अभिशाप के रूप में भी दिखाई देती है, क्योंकि कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जो हमें या हमारे जीवन के लिए सही नहीं है। और ऐसा ही कल हुआ, जब मैंने ट्विटर चेक कर रहा था मैं, तो मैंने देखा कि फर्स्ट नंबर पर, सेकंड नंबर पर ये जो हैशटैग Shweta है ये ट्रेंड कर रहा था, और देखा कि ये सारी सिस्टम जो है चीज़ें चल रही हैं। मतलब जैसा कि आप जान ही रहे हैं कि पिछले एक साल से जो भी लोग हैं, जो भी स्टडी है, सारी चीज़ें टेक्नोलॉजी पर चल रही हैं, है ना। चाहे वो हमें पढ़ाई करनी हो या कुछ भी करना हो, सारी जूम क्लासेस चल रही हैं, है ना। माइक्रोसॉफ्ट टीम पर भी क्लासेस चल रही हैं, ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं। और लोग मतलब, मतलब सभी लोग कहीं ना कहीं किसी ना किसी टेक्नोलॉजी के माध्यम से जुड़े हैं। और इस दौर में अगर हम सोचें कि हमारी सारी चीज़ें प्राइवेट रहेंगी तो ऐसा नहीं हो पाता है। और ऐसा ही हुआ Shweta के साथ। सभी लोग बोलते रह गए कि Shweta mic band kr Lo, लेकिन शायद वो म्यूट कर दी थी, है ना। और मतलब अपनी उसकी तरफ से जो वॉइस थी वो आ रही थी, लेकिन वो बाकी लोगों की वॉइस नहीं सुन पा रही थी। बाकी लोग चिल्लाते रह गए कि Shweta mic band kr Lo, माइक बंद कर लो, लेकिन वो जो प्राइवेट बातें अपनी कर रही थी वो सभी के सभी मतलब सभी को सुनाई दे रही थी। और फिर उनमें से ही किसी ने उसकी जो ये वॉइस है, मतलब वीडियो कॉल थी, मतलब जो जूम में ये हो रही थी मीटिंग, तो वो वायरल कर दी। तो आप भी ऑनलाइन स्टडी करते हैं तो इन सब चीज़ों का बहुत ध्यान रखें कि जब आप पढ़ाई कर रहे हों तो फिर ऐसे कोई भी कॉल वगैरह या फिर उनमें जो आप बहुत ही सीक्रेट बातें हैं, प्राइवेट बातें हैं, वो ऐसे ना करें। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि माइक ऑन रह जाता है, है ना, हम छोटी-छोटी सी चीज़ों का ध्यान नहीं देते हैं और जिसका जो है बहुत बड़ी गलती होती है, जिससे, है ना, और उसका हमें खामियाजा भुगतना पड़ता है। ऐसा ही कुछ इनके साथ हुआ। तो ये वीडियो आप देखिए होगा, मतलब कैसे सारी जो इनकी प्राइवेट बातें थी वो सारी इन्होंने रिवील कर दी। साथ ही जो भी अनदर लोग जुड़े हुए थे, दूसरे लोग थे, उन्होंने भी बोल दिया कि अब 111 लोग और सुन चुके हैं। तो आपको इस टेक्नोलॉजी के दौर में, है ना, कुछ अपनी जो हदें हैं उनको बनाकर रखना होगा। ऐसा नहीं है कि आप ओपनली सारी चीज़ें बोल दें, जबकि आप सामने देख रहे हैं कि जूम पे या माइक्रोसॉफ्ट टीम पे आप ऑनलाइन ये सारी चीज़ें कर रहे हैं, है ना। इसी वजह से इन्होंने सोचा कि माइक इनका जो ऑफ है, बट माइक ऑन था और वॉइस जा रही थी।
और ये सारी चीज़ें हो गई। तो आपको भी सतर्क रहने की ज़रूरत है। अगर आप ऐसा कुछ करते हैं, ऑनलाइन स्टडी कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें कर रहे हैं, तो जो भी प्राइवेट बातें हैं वो सब ये मतलब जो काम जहाँ कर रहे हैं उसको उस टाइम करिए। और आपने ये वीडियो के माध्यम से देख ही लिया कि क्या हुआ है। सो बस आपको अवेयर करना था कि आप लोग अगर ऐसा स्टडी करते हैं, ऐसा कुछ करते हैं, तो जो प्राइवेट बातें हैं, ये सारी चीज़ें हैं, है ना, उनको कुछ हद तक लिमिटेड करके रखें, है ना, कि जिस टाइम जो कर रहे हैं उसी पर आपका फोकस रहना चाहिए। ऐसा ना हो कि आप ऑनलाइन ये सब कर रहे हैं, क्योंकि आपने देखा सिर्फ छोटी सी गलती थी, माइक ऑफ नहीं कर पाई या उससे म्यूट मतलब वहाँ से वॉइस नहीं आ रही थी और यहाँ से जा रही थी और ये हो गया। बट जो भी है आपको ध्यान देना चाहिए ऐसी छोटी छोटी सी चीज़ों का कि टेक्नोलॉजी जहां हमारे लिए वरदान है वहीं हमारे लिए अभिशाप भी बन सकती है। तो शायद आप इससे कुछ सीखे भी होंगे और आगे से आपको ऐसी चीज़ों पे ध्यान भी रखना है, ऐसी चीज़ों का। सो thank you, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.